जी हाँ दोस्तों, x plus y plus z बराबर छः, एक्स माइनस वाई धन जेड बराबर दो, तीन एक्स धन दो वाई ऋण चार जेड बराबर ऋण पाँच को क्रेमर नियम से हल करना है।
X plus y plus z बराबर छः, एक्स माइनस वाई धन जेड बराबर दो, तीन एक्स धन दो वाई ऋण चार जेड बराबर ऋण पाँच को क्रेमर नियम से हल कीजिए। तो देखिए क्रेमर नियम से हम हल कर, करेंगे कैसे। इसके लिए क्रेमर नियम से हल करने का जो तरीका है, सबसे पहले हम इस samikaran nikay को ए एक्स बराबर बी के रूप में लिख देंगे। तो एक्स वाई जेड के जो गुणांक हैं वो लिख दिए जाएंगे। ऊपर x plus y plus z है तो उसके गुणांक एक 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 हैं, इसलिए हमने एक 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 लिख दिया। फिर दूसरे समीकरण में एक्स माइनस वाई धन जेड के जो गुणांक हैं एक ऋण एक और एक हैं, तो एक ऋण एक और एक हो जाएगा। उसके बाद तीसरे समीकरण में तीन एक्स धन दो वाई ऋण चार जेड में एक्स वाई जेड के गुणांक हैं तीन दो और ऋण चार, तो इसको भी हम लिख देंगे। फिर एक्स वाई जेड है, उसके बाद आपका बराबर बी का जो मान है वो छः दो ऋण पाँच है। तो अब ये हमारा हो गया फलन ए एक्स बराबर बी के रूप में हमने लिख दिया। अब हम निकालेंगे सारणिक ए का मान, मॉड ए या सारणिक ए का मान। सारणिक ए के मान को हम डी या डेल्टा से प्रदर्शित करते हैं। तो डेल्टा बराबर हो जाएगा सारणिक ए बराबर एक एक एक, एक ऋण एक और एक, तीन दो और ऋण चार। इसका हम विस्तार करेंगे। इसका विस्तार करेंगे, जैसा विस्तार करने का तरीका है कि ऊपर की पंक्ति को हम ले करके इसका विस्तार कर देंगे। तो पहले एक लिखेंगे, फिर पहली पंक्ति का के अवयव को लेकर के हम विस्तार कर रहे हैं। तो पहले जब हम पहली पंक्ति का पहला अवयव एक लिखेंगे तो उसके सीध में दाहिनी तरफ और नीचे तरफ जो एलिमेंट हैं उसको हम हाइड करके जो उपसारणिक बनता है उसको हल करते हैं, और हल करने के बाद जो इसका मान आता है वो चौदह आता है। फिर हम क्या करते हैं, निकालेंगे डेल्टा वन का मान। डेल्टा वन का मान, इसी को डेल्टा एक्स का मान कहा जाता है। तो डेल्टा एक्स का जो मान है या इसी को सारणिक ए वन का मान कहा जाता है। तो जो पहला स्तंभ है, पहले स्तंभ में हम क्या करेंगे, जो बी का मान है छः दो ऋण पाँच, पहले स्तंभ के अवयव को हटा देंगे और उसके बाद वहाँ पर छः दो ऋण पाँच लिख देंगे। बाकी दूसरे स्तंभ और तीसरे स्तंभ में कोई परिवर्तन नहीं करेंगे। उसके बाद हल करके हम डेल्टा वन या डेल्टा एक्स या सारणिक ए वन का मान निकाल लेंगे। ये भी आ गया आपका चौदह। फिर हम निकालेंगे डेल्टा वाई का मान। डेल्टा वाई का मतलब डेल्टा टू, डेल्टा टू या सारणिक ए टू। सारणिक ए टू का मतलब है अब हम दूस इस सारणिक के जो दूसरा स्तंभ है उसमें बी का मान लिख देंगे, उसके स्थान पे बी का मान लिख देंगे छः दो ऋण पाँच। पहले स्तंभ और तीसरे स्तंभ में कोई परिवर्तन नहीं करेंगे, तो इसी को हम कहते हैं डेल्टा टू या सारणिक ए टू। फिर इसको हल करेंगे तो इसका मान अट्ठाईस आ रहा है विस्तार करने पर। फिर हम डेल्टा जेड का मान निकालेंगे। डेल्टा जेड का मान निकालने के लिए डेल्टा जेड को चूँकि डेल्टा थ्री कहते हैं या सारणिक ए थ्री कहते हैं, तो तीसरी सारणी के तीसरे स्तंभ को हटा करके इसके स्थान पे बी का जो मान आया है छः दो ऋण पाँच उसको लिख देंगे। पहले स्तंभ और दूसरे स्तंभ में कोई परिवर्तन नहीं करेंगे। फिर इसको भी विस्तार करके हल करेंगे तो इसका मान डेल्टा जेड या डेल्टा थ्री या सारणिक ए थ्री का मान आता है बयालीस। अब क्रेमर नियम जो होता है, अगर हमें एक्स का मान निकालना है तो हम क्या करेंगे, डेल्टा एक्स के मान में डेल्टा के मान का भाग देंगे। तो डेल्टा एक्स का मान है चौदह और डेल्टा का मान भी है चौदह, चौदह में चौदह का भाग लगेगा एक आ जाएगा। इसी प्रकार अगर हमें वाई का मान निकालना है तो डेल्टा वाई के मान में डेल्टा का भाग देंगे, तो डेल्टा वाई का मान है अट्ठाईस, उसमें हम चौदह का भाग देंगे तो दो आ जाता है आपका, चौदह दूनी अट्ठाईस। फिर इसी प्रकार अगर हमें जेड का मान निकालना है तो डेल्टा जेड के मान में हम डेल्टा के मान का भाग देंगे। डेल्टा जेड का मान बयालीस आया है, इसमें हम चौदह का भाग देंगे, चौदह तिरिक बयालीस होता है। इस प्रकार आपका उत्तर आ जाता है एक्स बराबर एक, वाई बराबर दो, जेड बराबर तीन। इसी नियम को क्रेमर नियम कहते हैं। धन्यवाद।